अगर आप मूंग की सब्ज़ी बना रहे हो ना घर पे तो थोड़े से, सिर्फ थोड़े से ज़्यादा मूंग भिगो के रखना ताकि आप ये वाली रेसिपी ट्राई कर सको एक बार। तो ये वाले जो मूंग है, मैंने उसको ओवरनाइट सोक करके रखा था। फिर अभी क्या करना है, जैसे आप मूंग ले लो, उसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी ग्रीन चिली, गार्लिक और धनिया डाल के और सॉल्ट डाल के उसको अच्छी तरह से पीस लेंगे मिक्सर के अंदर। बाद में हमें क्या करना है, इसके अंदर डालना है थोड़ा सा जिंजर और उसके बाद डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, सिर्फ कलर आने के लिए, ज़्यादा नहीं, और कटे हुए ऑनियन डाल देंगे और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर कुछ इस टाइप का होना चाहिए, बहुत मोटा भी नहीं, बहुत लाइक पतला भी नहीं, मीडियम टाइप का। फिर पैन पे डालना है ऑयल और उसको कुछ इस तरीके से रख लेंगे। एक्चुअली मैं बनाने वाली थी बड़ा सा स्क्वायर सा, लाइक बड़ा सा राउंड सा, लेकिन मेरे से हुआ नहीं, फिर मैंने छोटा ही बना लिया। फिर उसको नॉर्मली टर्न करना है, ट्राई करना है कि आप नॉन स्टिक पैन यूज़ कर सको ताकि उसको टर्न करने में बहुत ईजी रहेगा। और बस कुछ इस तरीके से हमें उसको सेक लेना है। सो ईजी, सिंपल और ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही अच्छा। सो लाइक करना, शेयर करना और नहीं हो तो फॉलो। Thank you.